पौधों की पत्तियाँ पीली होकर गिरना, कलियाँ खराब होना, इस टाइम बहुत लोगों के पौधों में यह समस्या आ रही है। तो पत्तियाँ पीली होने और कलियाँ खराब होने का क्या कारण हो सकता है, कैसे इस समस्या को दूर कर सकते हैं, आज की वीडियो में ये सारी चीज़ें दिखाएँगे। आपने देखा होगा कभी-कभी पत्तियाँ धीरे-धीरे खराब होना शुरू होती हैं और कभी-कभी अचानक एक ही दिन में बहुत सारी पत्तियाँ पीली होकर गिर जाती हैं। जब पत्तियाँ धीरे-धीरे पीले पड़कर खराब होती हैं, ऐसा अक्सर तब होता है जब पौधों के ऊपर ज़्यादा मात्रा में रस चूसने वाले कीड़े हो जाते हैं। रस चूसक कीड़े कई तरह के होते हैं, mealybugs, spider mites, white fly. गुड़हल के प्लांट में अक्सर मिलीबग्स की समस्या रहती है। ये धीरे-धीरे पत्तियों का रस चूसते रहते हैं, जिससे पहले पत्तियां खराब होती हैं। पत्तियों के गिरने से प्लांट में क्लोरोफिल नहीं बन पाता है और पोषण की कमी होने लगती है, जिससे धीरे-धीरे प्लांट भी खराब होने लगता है। जैसे ही आपको इस तरह के कीड़ों की शुरुआत दिखाई देती है, तुरंत निकाल के हटा दें और किसी इंसेक्टिसाइड या नीम ऑयल का स्प्रे करें, से ये ज़्यादा फैल ना पाएँ और दोबारा ना आ पाएँ।
आप इन्हें
इसी तरह अगर अपराजिता के प्लांट में वाइट फ्लाई का अटैक हो जाता है तो इसकी सारी पत्तियां पीली होकर धीरे-धीरे गिरने लगती हैं। ये उड़ने वाले छोटे-छोटे से सफ़ेद कीड़े होते हैं। शुरुआत में आप इसे खाने वाले सोडा और हल्दी पाउडर के घोल से सही कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा फैलने पर केमिकल इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करके इसे ठीक कर सकते हैं।
लेकिन
और तीसरे पत्तियों को खराब करने वाले रस चूसक कीड़े होते हैं स्पाइडर माइट्स। ये खास तौर पर गुलाब, गेंदा, गुलदाउदी इन प्लांट की पत्तियों को ज़्यादा खराब करते हैं। ये पत्तियों के पीछे के साइड रहते हैं। जैसे ही आपको पत्तियों के ऊपर एक जाला जैसा दिखाई पड़े, आप पानी का प्रेशर देते हुए अच्छे से पत्तियों को धुल दें। ओवेरॉन एक दवा आती है, उसका पानी में मिलाकर स्प्रे कर तो प्लांट खराब होने से बच जाएगा। कौन से पौधों पर कौन से कीटनाशक का किस तरह से प्रयोग करना है, इसका वीडियो मैंने ऑलरेडी अभी डाला था कुछ दिनों पहले। इंसेक्टिसाइड का प्रयोग करने से पहले आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा ताकि उचित मात्रा में सही टाइम पर प्रयोग करें, क्योंकि केमिकल दवाओं का प्रयोग ज़्यादा मात्रा में करने से भी प्लांट खराब हो सकते हैं। दूसरा, सितंबर अक्टूबर में पौधों की पत्तियां पीली होने का सबसे बड़ा कारण है मौसम का उतार चढ़ाव और वाटरिंग का। इस टाइम इंडिया में लगभग हर जगह दोपहर में एकदम तेज धूप, कभी बादल और बारिश, तो इस बदलते हुए मौसम में प्लांट बहुत जल्दी स्ट्रेस में आते हैं। हमारी जरा सी भी चूक से पौधों की पत्तियां और कलियां पीली होकर गिरने लगती हैं। तो इस समय पौधों को स्ट्रेस से बचाने के लिए हमें दो बातों का ध्यान रखना है। ये मेरे प्लांट देख रहे हैं आप, कितने सारे फूलों और कलियों से भरे हुए हैं। इस बार मैंने जो ग्रीन नेट लगाया था वो मैंने निकाल के नहीं रखा था, तो मैं क्या करती हूँ, 12 से 3 की तेज़ धूप में इस नेट को प्लांट के ऊपर इस तरीके से खिसका देती हूँ। इस साल मैंने नेट को रिंग में फंसा के डाला था ताकि बारिश की तेज़ धूप से पौधों को बचा सकूं। तो अभी आप देख सकते हैं मेरे गार्डन के सारे पौधे कितने हरे भरे हैं, लेकिन पौधों को धूप से बचाने के बाद भी जिन पौधों की पत्तियां पीली पड़ रही हैं उसका कारण है वाटरिंग का।
आज सुबह वीडियो क्लिक करने के बाद मैंने पौधों में पानी नहीं दिया, क्योंकि सुबह के टाइम कुछ बादल थे तो मैंने सोचा बारिश होगी, पर बारिश भी नहीं हुई और मैंने भी पानी नहीं डाला। अब मैं शाम की वीडियो क्लिप दिखाती हूँ। एक ही दिन में पानी की कमी से इन सारे पौधों की कितनी ख़राब हालत हो गई है। पौधे रूट रोट होकर ख़राब ना हो, इसके लिए हम पोरस मिट्टी बनाते हैं। सॉफ्ट मिट्टी में पानी बहुत तेज़ी से जो प्लांट ओवर वाटरिंग की वजह से रूट रॉट होकर ख़राब होते हैं, उनकी रिकवरी नहीं हो सकती है।
सूखता है।
और एक दो दिन की पानी की कमी से जो पत्तियाँ पीली होकर गिर रही हैं, वो पौधे फिर से सर्वाइव कर जाएँगे। इसके लिए हमें क्या करना है, सारी पीली पत्तियों को निकाल कर हटा देंगे। अब ये अपराजिता के प्लांट में देखिए आप, कोई भी कीड़ा नहीं लगा है, लेकिन ये केवल पानी की कमी से ख़राब हो रहा है। अब हम इसकी ख़राब पत्तियों को निकाल कर हल्की सी कटिंग भी कर सकते हैं और इसके बाद गुड़ाई करके अच्छे से खाद दे देंगे। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे ये पौधा फिर से हरा भरा हो जाएगा। और यही कारण तुलसी की पत्तियाँ पीली होने का भी है। एक बार जो पत्तियाँ ज़्यादा सूख जाती हैं वो पीली होकर ज़रूर गिर जाती हैं। अगर आपके पास पौधों के लिए इतना समय नहीं है तो इन्हें ऐसी जगह पर प्लेस करें जहाँ पर मॉर्निंग की दो से तीन घंटे की धूप मिलती रहे। अगर आपकी बहुत ज़्यादा बिजी लाइफ है तो आप इंडोर प्लांट सेलेक्ट कर सकते हैं, पर गमले में लगे हुए पौधों को हमेशा हरा भरा रखना है तो इनकी देखरेख थोड़ी ज़्यादा करनी पड़ेगी, क्योंकि ज़मीन में लगे हुए पौधे हर जगह आराम से सर्वाइव कर जाते हैं। अभी शाम को पाँच बजे का टाइम है तो मैं सारे पौधों में अच्छे से पानी दे देती हूँ। इस तरीके से पत्तियों को नहलाते हुए पानी देंगे तो ये पत्तियाँ गिरने से बच जाएँगी। कई कमेंट्स में मैंने देखा था कि पारिजात की पत्तियाँ पीली हो रही हैं, तो इसके भी दो कारण हो सकते हैं, या तो ज़्यादा मात्रा में रस चूसने वाले कीड़े होना या फिर अंडर या ओवर वाटरिंग। ओवर वाटरिंग से ज़्यादातर प्लांट तभी खराब होते हैं जब पॉट की मिट्टी अच्छी न हो, ड्रेनेज होल जाम हो गया हो। ऐसी स्थिति में भी प्लांट की पत्तियां पीली पड़ने लगती हैं और प्लांट खराब होने लगता है। प्लांट लगाने से पहले हमेशा ड्रेनेज होल चेक कर लें। अगर प्लास्टिक का पॉट है तो इसमें कई सारे होल बना लें। मिट्टी में रेत और कंपोस्ट ज़रूर मिला लें, जिससे एक्सेस वाटर होगा वो बाहर निकल जाएगा। इसके अलावा अभी आने वाले सीजन में कुछ पौधे डोरमेंसी में जाने वाले हैं। डोरमेंसी में जाने वाले कौन-कौन से प्लांट हैं और कैसे इनकी केयर करनी है, इसका वीडियो मैं आगे शेयर करूंगी। Thank you.